Hello दोस्तों, स्वागत आप सभी का हमारे online channel Aaradhya RAS academy में। दोस्तों, राजस्थान में आयोजित राजस्थान पुलिस कांस्टेबल भर्ती परीक्षा 2020 के सिलेबस के अनुसार दोस्तों राजस्थान पुलिस कांस्टेबल के लिए मॉडल पेपर की टेस्ट सीरीज स्टार्ट की गई थी, जिसमें अपने दो मॉडल पेपर हैं वो कंप्लीट हो चुके हैं। आज दोस्तों अपना इसमें तीसरा नंबर का मॉडल पेपर है। दोस्तों अगर पिछले दो मॉडल पेपर नहीं देखे हैं तो उनको जरूर देख लें और Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर करें। दोस्तों आप सभी को पता है कि राजस्थान पुलिस कांस्टेबल के पेपर में 150 प्रश्न आएंगे अब की बार, ठीक है। तो दोस्तों 150 प्रश्नों का ही ये मॉडल पेपर है। तो देखिए चलो स्टार्ट करते हैं पहला प्रश्न। इसमें देखिए दिए गए विकल्पों में से संबंधित अक्षर संख्या शब्द को चुनना है अपने को, ठीक है। यानी कि दोस्तों देखिए बुद्धि मूर्ख, ठीक है, जल, तो क्या हो जाएगा इसका? तो देखिए चार ऑप्शन आपके सामने है, भावुक, रेगिस्तान, धनवान, विद्वान। तो दोस्तों देखो जिस व्यक्ति में बुद्धि न हो उसे मूर्ख कहते हैं, और ठीक उसी प्रकार जिस स्थान पर जल न हो उसे रेगिस्तान कहते हैं। ये आपको इसमें याद रखना है। बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए C G E I F J, C G E I F J. अब आप यहाँ पे देखिए दोस्तों, ठीक है, सी में अगर अपन कितने जोड़े कि यहाँ पे ई आ जाए, तो डी ई यानी कि प्लस के दो किए अपन ने। जी में अपन ने यहाँ पे एच आई यानी कि दो जोड़े तब यहाँ पे आई आ गया। एफ में अपन क्या जोड़े कि दोस्तों, सॉरी अब एफ में अपन दो जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा? तो देखिए एफ जी एच, तो एच आएगा यहाँ पे, ठीक है। और जे के जे में दो दो, दो जोड़ेंगे तो, तो जे के एल, तो यानी कि एच एल इसका राइट आंसर हो जाएगा। एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा ए, ठीक है। नेक्स्ट है तीन नंबर प्रश्न है, पाँच बीस जीरो छः आगे क्या आएगा? तो देखिए देखिए दोस्तों इसमें आप ऐसे भी कर सकते हैं इसको कि पाँच का स्क्वायर माइनस पाँच कितने आ गए बीस, पाँच का स्क्वायर पच्चीस, पच्चीस माइनस पाँच तो कितना हो जाएगा बीस। और यहाँ पे देखिए छः का स्क्वायर माइनस छः करेंगे तो कितना आ जाएगा, छः चंगा छत्तीस, छत्तीस में से छः गए तो कितने बच गए तीस। सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, अभी देखिए चार से छः प्रश्न है इसमें, ठीक है, जो अन्य तीनों से भिन्न है वो अपने को बताना है। तो यहाँ पे देखिए गाय, हाथी, घोड़ा, बतख, तो आपको सबको पता चल गया होगा दोस्तों बतख है ये पानी में तैरती है, ठीक है, पानी में रहती है। और बाकी के दोस्तों तीनों हैं ये पानी में नहीं रहते, ठीक है।
तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है दोस्तों, और सीधा सा ये भी है कि बतख है वो एक पक्षी है और बाकी के तीन क्या है? जानवर है, ठीक है। तो इसमें डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट आगे देखिए पांच नंबर प्रश्न है, H B T O Z U N I. तो दोस्तों देखिए यहाँ पे एच और बी के अंदर कितना डिफरेंस है, तो देखिए B C D E F G H, तो दोस्तों टोटल इसमें छः का डिफरेंस है, ठीक है। और टी और ओ के अंदर कितने का है, तो दोस्तों टी कितने पे आता है, तो टी बीस नंबर पे आता है, और ओ कितने नंबर पे आता है, तो ओ आता है दोस्तों पंद्रह नंबर पे, यानी कि पाँच नंबर का गैप है दोस्तों इसमें। एन है वो दोस्तों चौदह नंबर पे आता है और आई है ये नौ नंबर पे आता है, गैप कितने का है, पाँच नंबर का। जेड है वो दोस्तों कितने नंबर पे आता है, तो छब्बीस पे, और यू है वो कितने नंबर पे, तो इक्कीस पे। कितने का गैप है, पाँच का, यानी कि इन तीनों के अंदर तो पाँच पाँच का गैप है, लेकिन इसमें छः का गैप है एच और बी के अंदर, तो ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है आगे देखिए सिक्स नंबर प्रश्न है, सोलह चालीस अठारह पैंतालीस चौदह अट्ठाईस आठ बीस, तो इनमें से भिन्न कौन सा है? तो देखिए अठारह दो छत्तीस, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए सोलह एकम सोलह, सोलह दूनी बत्तीस, और बत्तीस में सोलह का आधा कितना होता है, आठ। तो बत्तीस में अगर अपन आठ जोड़ लेंगे तो चालीस आ रहा है कि नहीं आ रहा, यानी कि इंटू दो, ठीक है, प्लस इसमें जो पहली वाली संख्या है इसकी आधी प्लस करनी है। यहाँ पे देखिए अट्ठारह, अट्ठारह इंटू दो कितने हो गए, छत्तीस, और अट्ठारह का आधा करेंगे तो कितना हो जाएगा, तो नौ। तो छत्तीस और नौ कितने होते हैं, पैंतालीस, यानी कि ये भी सही हो रहा है। आगे देखिए आठ और बीस के अंदर आठ दूनी सोलह और आठ का आधा कितना होता है, चार, सोलह में चार जोड़े तो कितने आ गए, बीस। ये तीनों के अंदर तो दोस्तों एक ही नियम लग रहा है। अब यहाँ पे देखिए चौदह दूनी अट्ठाईस, ये डायरेक्ट डबल हो रहा है। इसमें अगर अट्ठाईस में सात और जोड़े जाते यानी कि अट्ठाईस की जगह पैंतीस होते तब ये चारों बराबर होते, लेकिन यहाँ पे डबल दे रखा है तो इसमें सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट, निम्नलिखित प्रश्नों में कौन सा विकल्प नीचे दिए हुए शब्दों का सार्थक क्रम दर्शाता है? तो देखिए वयस्क, बच्चा, शिशु, बालक, किशोर। तो सबसे पहले आएगा दोस्तों इसमें शिशु, सबसे पहले शिशु आएगा। फिर उसके बाद में दोस्तों शिशु है वो बड़ा होके बच्चा बनता है, शिशु से बड़ा क्या हो जाता है, वो बच्चा बन जाता है, ठीक है। बच्चा के बाद में दोस्तों वो बालक की श्रेणी में आ जाता है, फिर बालक से दोस्तों वो किशोर की श्रेणी में आ जाता है, और किशोर से दोस्तों वो वयस्क की श्रेणी में आ जाता है। यानी कि इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है देखिए शिशु तीन बच्चा दो, यानी कि तीन दो किसमें है, तो ये बी नंबर वाले ऑप्शन में है, तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर का ऑप्शन। नेक्स्ट है आठ नंबर का प्रश्न है, दीवार, चिकनी मिट्टी, मकान, कमरा, ईंट। तो देखिए सबसे लास्ट में बनेगा दोस्तों मकान, यानी कि सबके लास्ट में क्या आएगा, तीन। उससे पहले आएगा दोस्तों कमरा, कमरा है वो मकान में ही होता है, तो ये चार तीन, यानी कि लास्ट के अंदर क्या आएंगे, चार और तीन, तो इसमें चार और तीन नहीं है तो ये अपना गलत हो जाएगा। ठीक है, तो देखिए अब कमरा है वो किससे बनता है, तो वो दीवार से बनता है। ठीक है, तो दीवार आ जाएगा इसमें एक चार तीन, एक चार तीन इसमें भी है, एक चार तीन इसी में भी है। ठीक है, अब देखिए ईंट और चिकनी मिट्टी, ईंट और चिकनी मिट्टी, तो दोस्तों अब सबसे पहले चिकनी मिट्टी और चिकनी मिट्टी से ही ईंट बनाई जाती है। तो दोस्तों सबसे पहले चिकनी मिट्टी, चिकनी मिट्टी से बनेगी ईंट, ईंट से बनेगा, ईंट से बनेगी दीवार, और दीवार से बनेगा कमरा, और कमरा से बनेगा मकान। ठीक है, तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों दो पाँच एक चार तीन, सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें देखिए नाइन नंबर प्रश्न है, अक्षरों का समूह खाली स्थानों पर क्रमवार रखने से दी गई अक्षर श्रृंखला को पूरा करेगा। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों A B double A triple A फिर ए बी, ये इसमें दे रखा दोस्तों। तो यहाँ पे सीरीज क्या बनेगी वो आपको यहाँ पे मैं बता देता हूँ। ठीक है, तो इसमें दोस्तों देखिए आपको यहाँ पे अब्बा की सीरीज बनेगी, क्या बनेगी, अब्बा की सीरीज बनेगी। ठीक है, ए इसको डिवाइड होगा दोस्तों, ये चार चार के अंदर डिवाइड कर लेना इसको। तो ए देखिए ए बी, ठीक है, ए बी ए ए, ठीक है, ए बी ए ए, ये सीरीज बनेगी। तो यहाँ पे देखिए ए बी फिर ए ए, फिर दोस्तों इसको ऐसे कर दो ए बी ए ए, फिर ए बी ए ए, यानी कि इसमें अब्बा की सीरीज बनेगी चार चार अक्षरों की। ठीक है, तो आप इसको काट लेना, देख लेना इसको। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा इसका वो है A B B A, A B B A और फिर ए, यानी कि डी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आगे देखिए दस नंबर का प्रश्न है, इसमें निम्नलिखित प्रश्नों में एक अनुक्रम दिया है जिसमें एक पद लुप्त है और दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प को चुनना है और अनुक्रम को पूरा करना है अपने को। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों आई के जे N P O S U T दे रखा है। तो दोस्तों यहाँ पे क्या आएगा, तो दोस्तों देखिए यहाँ पे आई अब दोस्तों ये तो मैंने आपको बता दिया, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए आई के बाद में यहाँ पे एन और एन के बाद में इधर एस, ठीक है। तो आपको इसमें कुछ नहीं करना है, इसमें जो जो सीरीज चल रही है आप वैसे की वैसे चलाते जाना। तो यहाँ पे आई, आई कितने नंबर पे आता है, नौ नंबर पे, और एन, एन आता है दोस्तों इसमें चौदह नंबर पे, ठीक है। यानी कितना प्लस हुआ, तो इसमें पाँच प्लस हुआ दोस्तों, ठीक है। अब एस है वो कितने नंबर पे आता है, तो देखो आर एस, एस उन्नीस नंबर पे आता है दोस्तों। तो चौदह, सॉरी उन्नीस में से चौदह गए तो कितने बचे, तो पाँच बचे, ठीक है। तो यानी कि इसमें पाँच पाँच का गैस गैप चल रहा है। अब एस यानी कि एस में अगर अपन पाँच जोड़े, यानी कि उन्नीस में अगर अपन पाँच जोड़े तो उन्नीस और पाँच कितने होते हैं, चौबीस, और चौबीस नंबर पे क्या आता है, तो एक्स आता है। क्या आता है, एक्स। तो ये अपना राइट आंसर हो जाएगा इसमें, क्योंकि इसमें दोस्तों हर शब्द के अंदर दोस्तों आपको पाँच प्लस करने हैं और पाँच प्लस करते जाओ आपका राइट आंसर निकल के आ जाएगा। जैसे के, के में पाँच जोड़े पी आ गया, और पी के अंदर पाँच जोड़े तो यू आ गया, और यू के अंदर पाँच जोड़े तो दोस्तों जेड आ गया, ठीक है। ये आपको इसमें करना है, तो इसमें सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट ग्यारह नंबर का प्रश्न है, तीन चार सात ग्यारह अठारह उनतीस, आगे क्या आएगा, तो यहाँ पे देखिए तीन और चार कितने होते हैं, सात, तीन और चार कितने होते हैं, सात, और सात और चार कितने होते हैं, ग्यारह, ग्यारह और सात कितने होते हैं, अठारह, और अठारह और ग्यारह कितना होता है, उनतीस, और उनतीस और अठारह कितना होता है, तो दोस्तों जोड़ लो, उनतीस और अठारह कितना होता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है सैंतालीस। तो इसमें डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, निम्नलिखित श्रेणी में गलत संख्या की ज्ञात कीजिए। तो दोस्तों अपने को गलत संख्या इसमें ज्ञात करनी है। तो देखिए आठ सौ पचास, आठ सौ तियालीस, आठ सौ उनतीस, आठ सौ आठ, यानी कि कुछ ऐसी चीज़ है जो ये लगातार माइनस होती जा रही है, वो संख्या अपने को इसमें पता करना है। तो यहाँ पे देखिए 850 में से 843 गए तो कितने बचे, सात बचे, सॉरी सात माइनस किए अपन ने, ठीक है। और 843 में से आठ सौ उनतीस गए तो कितने बचे, तो दोस्तों चौदह बचे, ठीक है। अब आगे देखिए आठ सौ उनतीस में से 808 गए तो कितने बचे, 21। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि एक सीरीज स्टार्ट हो रही है सात चौदह इक्कीस, यानी कि सात का सात इंटू एक, सात इंटू दो, सात इंटू तीन, ठीक है, यानी कि सात चौदह इक्कीस, ये सीरीज स्टार्ट हो रही है। सात का पाड़ा माइनस करना है अपने को इसमें, ठीक है, सात दून चौदह, सात इक्कीस। अब अपने को यहाँ पे अट्ठाईस माइनस करना है। तो देखिए यहाँ पे 808 में से अगर अपन 28 कम करते हैं, कितने 28 कम करते हैं तो दोस्तों कितना आएगा, तो दोस्तों यहाँ पे सात सौ अस्सी आना चाहिए था। कितना आना चाहिए था? सात सौ अस्सी। लेकिन यहाँ पे दे रखा कितना है? सात सौ अट्ठासी। इसमें कम कितना कर रखा है? तो दोस्तों इसमें मात्र और मात्र बीस ही कम कर रखा है, ठीक है। तो इसमें अट्ठाईस नहीं कम कर रखा है, तो अपना गलत संख्या अपने को ज्ञात करनी थी, तो सात सौ अट्ठासी इसका राइट आंसर हो जाएगा। डी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका सही उत्तर। नेक्स्ट है, आगे देखिए, यदि किसी भाषा में कपिल को ए आई के एल पी लिखा जाता है तो राकेश को उसी भाषा में क्या लिखा जाएगा? तो देखिए यहाँ पे के पहले नंबर पे है और इसको क्या लिखा जाता है? के बीच में आ जाता है, ठीक है। और यहाँ पे ए है वो पहले आ जाता है, यानी कि अपन कब इसको देख लेते हैं डायरेक्टली राकेश को, ठीक है, कपिल की तरह। तो यहाँ पे के जो सबसे पहला अक्षर है वो चला जाता है दोस्तों बीच में, ठीक है। तो यानी कि आर है ये अपने चला गया तीसरे नंबर पे, ठीक है। अब देखिए दोस्तों आप यहाँ पे के ए, ए है वो पहले आ जाएगा, तो इसमें ए है ये पहले आ गया, ठीक है। के, तो देखिए दोस्तों यहाँ पे सीधा सा है, आप वैसे भी कर सकते हो इसको, ठीक है, कि अलग अलग है, आप इसका कोड लिख ले। जैसे कपिल का कोड क्या हो जाएगा, तो कपिल का कोड इसमें हो जाएगा दोस्तों कितना, के का हो जाएगा ग्यारह, ए का हो जाएगा एक, फिर पी का हो जाएगा दोस्तों इसमें सोलह, फिर नौ और फिर बारह, ठीक है। इसको क्या लिखा है, तो इसको लिखा है एक नौ एक नौ ग्यारह बारह और सोलह, ये लिखा है, ठीक है। अब आपको कुछ भी नहीं करना, यहाँ पे राकेश लिखा हुआ दिखाई दे रहा है आपको। तो दोस्तों देखिए सबसे पहले आएगा इसमें ए, ठीक है, फिर आएगा दोस्तों इसमें ई, ई, ठीक है, ये आएगा इसमें, ठीक है। आप कोड लिख लेना और कोड के अनुसार आ जाएगा दोस्तों इसमें राकेश में क्या लिखा जाएगा, ए ई एच के आर एस, ये लिखा जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर का ऑप्शन। नेक्स्ट है, आगे देखिए, एक व्यक्ति उत्तर की ओर मुंह करके चलना प्रारंभ करता है, प्रत्येक पाँच किमी की यात्रा पर दाहिने ओर मुड़ता है। दोबारा देखिए, मैं आपको बता ही देता हूँ डायरेक्ट। एक व्यक्ति उत्तर की मुंह ओर करके चलता है, यानी कि एक व्यक्ति दोस्तों उत्तर की ओर मुंह करके चला, ठीक है, ये चला, ठीक है, पाँच किलोमीटर चला, यहाँ से चला पाँच किलोमीटर, ठीक है, ये मैंने पाँच किलोमीटर यहाँ पे लिख दिया। प्रत्येक पाँच किमी की यात्रा पर वह दाहिनी ओर मुड़ता है, तो यानी कि ये पाँच किलोमीटर की यात्रा के बाद में वो दोस्तों पाँच किलोमीटर मुड़ता है, ठीक है। तो पंद्रह किमी की यात्रा करने के बाद वह किस दिशा में रहा होगा? तो दोस्तों पंद्रह किलोमीटर की यात्रा करनी है तो ये वापस मुड़ गया, पाँच चला, ठीक है। तो अब पाँच तो इधर गया, पाँच इस साइड चला और पाँच इस साइड चला, पंद्रह किलोमीटर हो गया और दाहिनी तरफ मुड़ता है हर बार, ठीक है। तो अब है इसका कौन सी दिशा में चल रहा है दोस्तों ये, ठीक है। अब दोस्तों ये है, ये यहाँ से मुड़ के अब वापस दाहिनी ओर मुड़ेगा। पाँच किलोमीटर चलने के बाद में वापस दाहिनी ओर मुँह करके खड़ा है और पाँच किलोमीटर चलने के लिए तैयार है, लेकिन आगे चला नहीं है, यानी कि इसका मुंह है वो पश्चिम दिशा की ओर है, तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट, रेखा को याद है कि उसके भाई शुभम का जन्मदिन 18 अगस्त के बाद लेकिन 25 अगस्त से पहले आता है, यानी कि 18 और 25 से बीच में आता है, 18 और 25 के बीच में आता है। जबकि उसकी बहन गुलमीत को याद है कि शुभम का जन्मदिन 16 अगस्त के बाद, 16 अगस्त के बाद और 20 अगस्त के पहले है। तो यानी कि ये भाई साहब यहाँ पे काट दो, यानी कि 18 से 20 के अंदर ही जन्मदिन है, 18 तारीख से लेके 20 तारीख के बीच में ही जन्मदिन है, ठीक है। यदि दोनों कथन सत्य है तो शुभम का जन्मदिन कितने अगस्त को है? तो दोस्तों शुभम का जन्मदिन है वो कितने अगस्त को है? तो दोस्तों उनतीस अगस्त को है, ठीक है। यानी कि देखिए सबसे पहले तो अपने को ये बताना है कि ये तो बता रही है कितनी 16 अगस्त और ये बता रहा है दोस्तों 18 अगस्त से 20 अगस्त, तो इसमें बीच का एक देख लेना है उन्नीस अगस्त, उन्नीस अगस्त इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। 20 माइनस एक उन्नीस आ जाएगा इसमें। नेक्स्ट 16 नंबर का प्रश्न है, कंप्यूटर की शिक्षा स्कूल से ही शुरू करनी चाहिए। कथन है कंप्यूटर की शिक्षा स्कूल से ही शुरू करनी चाहिए। मान्यता है कंप्यूटर सीखना आसान है, कंप्यूटर शिक्षा प्राप्त करने पर नौकरी आसानी से मिल जाती है। तो दोस्तों कौन सी मान्यता सही है? देखिए कथन से स्पष्ट है कि कंप्यूटर है वो सीखना आसान है क्योंकि कठिन चीज़ें स्कूल के बच्चों को नहीं सिखाई जा सकती, इसलिए मान्यता एक ही इसमें सही है। ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, सत्रह नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित प्रश्नों में दिए गए विकल्पों में से लुप्त संख्या को ज्ञात करना है। तो यहाँ पे देखिए सात चौदह आठ, तो सात है ये बीच में आ गया, चौदह है पहले आ गया और आठ है वो बाद में आ गया। ठीक है, मल्टीप्लाई नहीं करना, कभी आप मल्टीप्लाई कर दो। ठीक उसी प्रकार तीन सोलह पाँच में यानी कि तीन बीच में, पाँच नौ चौदह के अंदर पाँच है वो बीच में आ जाएगा। ठीक है, और जो बीच वाली संख्या है नौ, तो ये आ जाएगी दोस्तों पहले, और जो जो चौदह है, ठीक है, वो ऐसे के ऐसे लास्ट में रहेगी। ठीक है, तो यानी कि पाँच हज़ार सॉरी नौ हज़ार पाँच सौ चौदह, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा, बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए दोस्तों, इसमें अट्ठारह नंबर प्रश्न है, फोटो में एक महिला की ओर संकेत कर मणि ने कहा वह एक शिशु की माँ है जिसका पिता मेरा पति है। फोटो की महिला से मणि का क्या संबंध है? तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, ये फोटो में एक महिला की ओर संकेत करते हुए, यानी कि ये फोटो है, ठीक है, इस इस फोटो की ओर संकेत करके दोस्तों मणि ने कहता है, कौन कहता है? मणि। मणि कहता है कि वह एक शिशु की माँ है, वह एक शिशु की माँ है जिसका पिता मेरा पति है, जिसका पिता मेरा पति है। फोटो की महिला से मणि का क्या संबंध है? तो दोस्तों वो वो क्या है? माँ है मणि की। ठीक है, क्या है? माँ, यानी कि फोटो वाली महिला है वो मणि की माँ है। तो इसमें डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, क्या हमें ओजोन परत की सुरक्षा करनी चाहिए? तर्क दे रखा है, हाँ यह नुकसानदेह है, अल्ट्रावायलेट किरण से हमारी रक्षा करता है। दूसरा तर्क है नहीं, इससे कोई नुकसान नहीं है। तो दोस्तों सबको पता है कि इसका राइट आंसर क्या होगा, वो है इसमें केवल और केवल केवल तर्क है वो एक ही प्रबल है। ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, यहाँ पे देखिए, यदि भाग का अर्थ इंटू माइनस का अर्थ प्लस और इंटू का अर्थ भाग है तो निम्नलिखित समीकरण का मान क्या होगा? तो यहाँ पे भाग का मतलब क्या क्या है? तो देखिए दोस्तों पाँच, फिर भाग को क्या बोलते हैं? इंटू, तो ये इंटू चार, ठीक है, पाँच इंटू चार। अब माइनस को क्या बोला है? तो माइनस को दोस्तों प्लस बोला है, अट्ठारह, ठीक है। इंटू को क्या बोला है? तो इंटू को दोस्तों भाग बोला है, ठीक है, तीन। अब देखिए अट्ठारह में तीन का भाग देंगे तो कितना बच जाएगा? छः, ठीक है। आप अब इसको काट दो, अब अब अपने पास बचा पाँच इंटू चार प्लस छः, तो फिर गुणा करेंगे तो पाँच चौके बीस, बीस और छः कितने हो जाएंगे, तो छब्बीस। तो इसमें ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आगे देखिए, बयालीस छात्राओं की एक कक्षा में मोती का क्रम ऊपर से सोलवा, उसका क्रम अंत से कितना होगा? तो बयालीस छात्रों में से ऊपर से उसका सोलवा है, तो बयालीस में से दोस्तों क्या करना है, सोलह करना है, घटाना है। तो बयालीस में से सोलह घटाएंगे तो दोस्तों अपने पास बच जाएंगे छब्बीस, और छब्बीस तो एक तो वो खुद ही हो गया, दोनों तरफ से उसी को गिन रहे हैं, तो दोस्तों ए, एक बार ही प्लस होगा वो, ठीक है। तो छब्बीस में अगर अपन एक जोड़ देंगे तो कितना आ जाएगा, तो वो है सत्ताईस। सत्ताईस इसका राइट आंसर हो जाएगा, उसका अंत से सत्ताईसवां स्थान होगा। डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, निम्न में से एक पासे की दो स्थितियों को दर्शाया गया है, जिन्हें देखकर बताएं कि तीन के विपरीत क्या होगा। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, तीन के विपरीत तो सीधा सा है, यहाँ पे तीन के विपरीत पूछा है, तो दो के विपरीत तो क्या हो गया, दो के विपरीत दोस्तों देखिए यहाँ पे ये दो के विपरीत तो हो गया पाँच, ठीक है, और तीन के विपरीत हो गया एक, ठीक है, दो के विपरीत पाँच और तीन के विपरीत क्या हो गया एक, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, इसमें तीन का विपरीत है वो दोस्तों छः होगा। अब देखिए इसको सबसे आसान तरीका कैसे है मैं आपको बता देता हूँ कैसे निकाला मैंने। तो दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है कि कॉमन संख्या ढूंढनी है इन इस बॉक्स में। कॉमन संख्या कौन सी है, तो दो दे रखी है यहाँ पे, एक ये रही दो और एक ये रही दो। अब अपन इसको क्या करेंगे, क्लॉकवाइज घुमाएंगे यूं, ठीक है, यूं घड़ी के अनुसार इसको चलाएंगे। तो सबसे पहले दोस्तों ये मैंने आपको कॉमन संख्या ली है, ये आप अलग लिख दें, ये दो और ये दो, ठीक है। अब इसको क्लॉकवाइज चलाना है, इस दो को अपन इधर चलाएंगे तो कितना आ जाएगा छः, ठीक है, और इस दो को इधर चलाएंगे तो कितना आ गया तीन, ठीक है। फिर और आगे चलाएंगे इसको, और आगे चलाएंगे, छः के बाद में इधर आ गया एक, और इसके बाद में तीन के बाद में इधर आ गया पाँच। अब देखिए एक के विपरीत तो होगा दोस्तों इसमें पाँच, और छः के विपरीत होगा इसमें तीन, और दो के विपरीत आ जाएगा दोस्तों इसमें कितना, चार आ जाएगा, जो कि यहाँ पे दे नहीं रखा, ठीक है। अगर दो का पूछा होता तो चार, और एक का पूछा होता तो पाँच, तो यहाँ पे तीन का पूछा है तो तीन के विपरीत क्या होगा छः, तो ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है तेईस नंबर प्रश्न है, नीचे एक शब्द दिया गया है जिसके नीचे चार विकल्प दिए गए हैं, वह विकल्प चुनिए जो दिए गए शब्द के अक्षरों का प्रयोग करके नहीं बनाया जा सकता। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों शब्द दे रखा है यहाँ पे जर्मिनेशन, ठीक है, जर्मिनेशन यहाँ पे शब्द दे रखा है, तो यहाँ पे देखिए कौन सा शब्द नहीं बनाया जा सकता, तो लगाइए दिमाग, कौन सा शब्द है वो नहीं बन सकता इसमें से। तो यहाँ पे देखिए टर्मिनल, ठीक है, टर्मिनल शब्द है वो यहाँ पे नहीं बन सकता, क्योंकि यहाँ पे दोस्तों इसमें एल दे रखा है और जर्मिनेशन में दोस्तों एल है वो नहीं आ रहा, तो यानी कि बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है चौबीस नंबर प्रश्न है, सभी पत्थर छोटे हैं, सभी छोटे बड़े हैं, सभी पत्थर यानी कि इसको मैं पी से निरूपित कर देता हूँ, सभी पत्थर दोस्तों क्या है, छोटे, तो ये छोटे, ठीक है, सभी पत्थर छोटे हैं, सभी पत्थर छोटे हैं और सभी छोटे बड़े हैं, तो सभी छोटे ये दोस्तों क्या बन गए, बड़े, यानी कि पत्थर छोटे और बड़े, ठीक है। अब निष्कर्ष देखिए, सभी बड़े छोटे हैं, तो सभी बड़े तो छोटे हैं नहीं, सभी बड़े छोटे नहीं है, कुछ ही बड़े हैं वो छोटे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे पहला तो इसमें क्या हो जाएगा, गलत। सभी छोटे पत्थर हैं, तो सभी छोटे पत्थर हैं, तो ये भी दोस्तों इसमें क्या हो जाएगा, गलत। इसमें दोनों ही निष्कर्ष गलत है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है, देखिए कौन सा है, सी नंबर का ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नए तो निष्कर्ष फर्स्ट और नए ही निष्कर्ष सेकंड निकलता है। नेक्स्ट है पच्चीस नंबर प्रश्न है, निम्न प्रश्न में लुप्त पद ज्ञात कीजिए। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए दो तीन यहाँ पे अपने को ज्ञात करना है, ठीक है, चार पाँच छः चौदह बाईस बत्तीस। अब देखिए दोस्तों कैसे इसको सोल्व करेंगे, बहुत ही अच्छी पहेली है। तो दोस्तों अपने इन्हें इसको कैसे सोल्व करेंगे, इसको ऐसे सोल्व करेंगे यूं इस क्रम में, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए चार का स्क्वायर माइनस अगर अपन दो करें तो दोस्तों कितने आ जाएंगे, चौदह, यानी कि चार का स्क्वायर सोलह, ठीक है, और सोलह माइनस दो करेंगे तो चौदह आ जाएंगे। फिर यहाँ पे बीच में देखिए पाँच आ रहा है, तो पाँच का स्क्वायर कितना होता है, पच्चीस, और पच्चीस में से अगर अपन तीन माइनस करेंगे तो दोस्तों इधर कितना आ जाएगा, बाईस आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए दोस्तों छः का स्क्वायर कितना होता है, छत्तीस, और छत्तीस में से बत्तीस गए तो कितना बच जाएगा, चार, यानी कि दोस्तों यहाँ पे इस, इस बॉक्स में क्या आएगा, चार, तो इसमें डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, यदि ए का अर्थ भाग बी का अर्थ प्लस सी से अभिप्राय माइनस और डी घोषित करता है इनटू को, तो यहाँ पे दोस्तों दे रखा है चौबीस ए, ए को क्या दे रखा है, देखिए यहाँ पे चौबीस को क्या दे रखा है, भाग, फिर सिक्स सिक्स, ठीक है।
अब यहाँ पे देखिए डी, डी को क्या बोल रखा है, इंटू, ठीक है, इंटू चार। बी को क्या बोल रखा है, बी को दोस्तों प्लस बोल रखा है, प्लस नौ। फिर सी को, सी को दोस्तों माइनस बोल रखा है, यानी कि माइनस आठ। तो अब सी को तो भूल जाओ अभी, ठीक है, ये तो सबके लास्ट में काम आएगा, तो आप माइनस को तो हटा ही लो, बाद में याद रखना आपको, ठीक है। ये देखिए अब ये बचा, तो इसको चौबीस में छः का भाग दिया तो कितने बचे, तो चार, चार इंटू चार प्लस नौ माइनस में अपने को आठ और लिख देता हूँ मैं यहाँ पे, तो चार इंटू चार यानी कि दोस्तों कितना हो गया, सोलह प्लस नौ माइनस आठ, ये बच गया। अब सोलह और नौ कितने होते हैं, तो दोस्तों सोलह और नौ होते हैं पच्चीस, और पच्चीस में से आठ गए तो दोस्तों कितना बचे, सत्रह। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा अपना, बी नंबर का ऑप्शन। नेक्स्ट है सत्ताईस नंबर प्रश्न है, यह पाठ्यक्रम इस प्रकार बनाया गया है कि केवल थोड़े बच्चे स्वयं पाठ सीख सकते हैं। निष्कर्ष फर्स्ट दे रखा है दोस्तों यहाँ पे, इस पाठ्यक्रम के पाठ सीखना बच्चों के लिए वांछनीय है। दूसरा निष्कर्ष देखिए, शिक्षक के बिना इस पाठ्यक्रम के पाठ सीखने में कुछ शिक्षार्थियों को कठिन कठिनाइयाँ होती है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा, इसका केवल सेकंड ही निष्कर्ष निकलता है, बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है आगे देखिए, पेड़ों की एक कतार में एक पेड़ कतार के किसी भी छोर से पांचवें स्थान पर है, कतार में कुल कितने पेड़ हैं? तो देखिए आपको कुछ नहीं करना, पेड़ों की कतार में एक पेड़ का प्रारंभ व अंत, अंत से स्थान पांचवा, यानी कि कतार में कुल पेड़ कितने हो जाएंगे, तो यहाँ पे देखिए पाँच प्लस पाँच माइनस एक, तो दोस्तों इसमें टोटल नौ पेड़ होंगे, तो इसमें डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर, ठीक है। नेक्स्ट है यहाँ पे देखिए, यदि कि एक कूट भाषा में, इसमें देखिए C I G A R E double T E, ठीक है, यानी कि सिगरेट को यहाँ पे ये लिखा जाता है, और उसी का कूट भाषा में दोस्तों यहाँ पे देखिए डायरेक्शन को क्या लिखा जाएगा, तो यहाँ पे अब ये जो इसमें आप इसके कोड लगा लिए, ठीक है, आप इसके कोड लगाओगे तो आपको सीधा सा सब कुछ पता लग जाएगा, ठीक है। इनके आप कोड है वो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ लिख लो, ठीक है। जैसे सिगरेट को यहाँ पे इनके अलग कोड दे दिए अपन ने, नंबर वाइज से कोड दे दिए एक दो तीन चार पाँच सात छः सात आठ नौ, ठीक है। और अब यहाँ पे देख लिए, देख लीजिए कि कौन सा कितने नंबर पे आ रहा है, ठीक है। तीन नंबर पे जी था अपना, ठीक है, तो अपने को इसमें क्या करना था, मिलान करना था। ठीक है, तो सीधा सा है, जिसका जो कोड है वो वैसे कैसे लिख दो, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों R I D T C, R I D T C, ठीक है, तो T C E N O I, तो इसमें ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, नीचे दी गई आकृति में वर्ग द्वारा डॉक्टर त्रिभुज, यानी कि वर्ग द्वारा डॉक्टर, त्रिभुज द्वारा महिला डॉक्टर, ठीक है, त्रिभुज में महिला डॉक्टर है, इसमें महिला, ठीक है, महिला डॉक्टर, और वर्ग में डॉक्टर और वर्त, वर्त द्वारा सर्जन प्रदर्शित किए गए हैं। तो दोस्तों अपने को इसमें क्या बताना है कि उस भाग को पहचानना है जो उन महिलाओं को प्रदर्शित करता है जो डॉक्टर व सर्जन दोनों ही है। तो यहाँ पे देखिए टी, टी है वो दोनों में, तीनों के बीच में आ रहा है, तो इसका राइट आंसर भी क्या हो जाएगा दोस्तों, वो है बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, ये दोस्तों अपन ने जो रीजनिंग के प्रश्न थे वो अपन ने कंप्लीट इसमें पढ़ लिए हैं। अब दोस्तों अपने कुछ क्वेश्चन है वो कंप्यूटर के पढ़ेंगे। ठीक है, तो मेरे साथ में चलते रहिए। कैसा लगा रीजनिंग का जो मॉडल पेपर, ठीक है, राजस्थान पुलिस कांस्टेबल भर्ती परीक्षा 2020 के सिलेबस के अकॉर्डिंग। तो देखिए 31 नंबर प्रश्न है अब इसमें देखिए, प्रोटोकॉल एक वेब पेज को दूसरे वेब पेज से जोड़ने का समर्थन करता है, तो वो कौन सा करता है, तो वो है दोस्तों इसमें एच टी टी पी करता है। ठीक है, तो इसमें सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, एक वेब संसाधन का उपयोग करने के लिए एक पूर्ण यूआरएल के पहले भाग को कहा जाता है, तो क्या कहा जाता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है प्रोटोकॉल कहा जाता है। डी नंबर का जो ऑप्शन है वो राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, ई व्यापार बुनियादी ढांचा को संदर्भित करता है, ई व्यापार बुनियादी ढांचा को संदर्भित करता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों ई व्यापार नेटवर्किंग, ई व्यापार एप्लीकेशंस, ई व्यापार क्लाइंट सर्वर वातावरण, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त में सभी, डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, इंटरनेट है, तो दोस्तों इंटरनेट क्या है? इंटरनेट दोस्तों कंप्यूटर का एक विश्वव्यापी वेब परस्पर नेटवर्क है जो आपस में संवाद करने के लिए एक सामान्य प्रोटोकॉल उपयोग करता है। तो इसमें डी नंबर का जो ऑप्शन है वो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, आगे देखिए 35 नंबर प्रश्न है। देखिए कंप्यूटर को प्रश्न भी दोस्तों ध्यान से पढ़ें, ठीक है, क्योंकि मेन चीज़ आपको राजस्थान पुलिस कांस्टेबल भर्ती परीक्षा में कंप्यूटर का बहुत बड़ा योगदान रहने वाला है, इसलिए कंप्यूटर के प्रश्न तो आपको पढ़ने बहुत ज़रूरी है।
पैंतीस नंबर प्रश्न है, ई वाणिज्य जिसमें उपभोक्ता द्वारा शुरू की गई और व्यापारों को लक्षित की गई व्यावसायिक गतिविधियां शामिल हैं। दोबारा देखिए, ई वाणिज्य जिसमें उपभोक्ता द्वारा शुरू की गई और व्यापारों को लक्षित की गई व्यावसायिक गतिविधि शामिल हैं, तो वो दोस्तों उसमें कौन सी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है व्यापार से उपभोक्ता बी टू बी, ठीक है, डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, I R C का मतलब क्या होता है, यानी कि इसकी फुल फॉर्म क्या होती है? इसकी फुल फॉर्म होती है दोस्तों internet relay chat, B number option सही उत्तर। नेक्स्ट है, एम एस पावर पॉइंट के किस मेन्यू में टू कंटेंट ऑप्शन उपलब्ध होता है? तो ये राइट आंसर हो जाएगा वो है न्यू स्लाइड का, ठीक है। नेक्स्ट है, ओपन ऑफिस प्रेजेंटेशन में कौन सा बटन स्लाइड शो प्रारंभ करने हेतु इस्तेमाल किया जाता है? तो दोस्तों स्लाइड शो के लिए, स्लाइड शो के लिए एफ फाइव बटन का इसमें प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट है, ओपन ऑफिस प्रेजेंटेशन के किस कैप्शन में फ्लोटिंग फ्रेम ऑप्शन पाया जाता है? तो फ्लोटिंग फ्रेम ऑप्शन पाया जाता है किस कैप्शन में? तो ये पाया जाता है दोस्तों इंसर्ट में, ठीक है, सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, ओपन ऑफिस प्रेजेंटेशन में निम्न में से कौन से ऑप्शन नहीं है? तो कौन से ऑप्शन नहीं है? तो वो है दोस्तों डेटा का ऑप्शन इसमें नहीं है, डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, इकतालीस नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए सी प्रोग्राम की मदद से मशीन भाषा में परिवर्तित किया जाता है। सी प्रोग्राम की मदद से मशीन भाषा में परिवर्तित किया जाता है, तो ये किया जाता है दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है एक कंपाइलर का, कंपाइलर की मदद से मशीन भाषा में परिवर्तित किया जाता है सी प्रोग्राम को। नेक्स्ट है, एक फंक्शन का खुद को कॉल करना कहलाता है, तो वो क्या कहलाता है? वो दोस्तों रिकर्सन कहलाता है। क्या कहलाता है? रिकर्सन। तो इसमें ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, तियालीस नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए एक्स क्यू एल का पूरा नाम, एस क्यू एल का पूरा नाम क्या है? तो इसका पूरा नाम हो जाएगा दोस्तों वो है structured query language, C number का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, निम्न में से सेल प्रोग्राम के लिए क्या सत्य है? निम्न में से सेल प्रोग्राम के लिए क्या सत्य है? तो यहाँ पे देखिए लिनक्स कमांड्स को संयोजित कर कोई कार्य संपादित करता है, ए नंबर का ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पे देखिए लिनक्स के पहले कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम था? लिनक्स से पहले कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है इसमें कौन सा, तो वो है यूनिक्स, ठीक है, सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में चार्ट कहाँ पर पाया जाता है? तो चार्ट कहाँ पर पाया जाता है? ये पाया जाता है दोस्तों इंसर्ट कैप्शन में, ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में शब्दों को बोल्ड करने का तरीका क्या है?
तो शब्दों के, शब्दों को बोल्ड करने का तरीका क्या है? तो इसका तरीका है दोस्तों, शब्दों को चुने, बोल्ड बटन दबाएं, ठीक है। तो इसमें सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा इसका, ठीक है। नेक्स्ट है, आगे देखिए, फॉन्ट्स एवं उसके आकार को परिवर्तित करने हेतु कौन सा टूल बार का उपयोग होता है? तो इसमें दोस्तों फॉर्मेटिंग टूल बार का इसमें उपयोग होता है। नेक्स्ट है, किसी भी कंटेंट की कॉपी करने के बाद कितनी बार पेस्ट किया जा सकता है? यानी कि दोस्तों अपन भी कोई भी कंटेंट होता है तो उसको क्या करते हैं कि कॉपी कर लेते हैं, उस कॉपी को अपन कितनी बार पेस्ट कर सकते हैं? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। और दोस्तों आप सभी को पता है, आप खुद खुद भी कॉपी करते होंगे कोई चीज़, तो कितनी बार उसको पेस्ट कर सकते हैं? तो दोस्तों उसको अनेकों बार उसको पेस्ट कर सकते हैं, आपके जितनी मर्जी आए उतनी बार आप पेस्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट है, कौन सा प्रोग्राम माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस समूह का नहीं है? तो ये दोस्तों स्मार्ट सूट का है, नहीं है, ठीक है। तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, डॉट मैट्रिक्स किस उपकरण उपकरण की किस्म है? तो ये दोस्तों कौन से उपकरण की किस्म है? तो ये प्रिंटर की किस्म है, बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, ईमेल खाते के स्टोरेज और एरिया को कहते हैं। ईमेल खाते के स्टोरेज एरिया को कहते हैं, तो क्या कहते हैं? तो दोस्तों इसमें हाइपर लिंक कहते हैं उसको, बी नंबर का ऑप्शन, सॉरी मेल बॉक्स बोलते हैं उसको, ठीक है। ईमेल खाते के स्टोरेज एरिया को मेल बॉक्स बोलते हैं, सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, ध्वनि के पुनरुत्थान के लिए एक सीडी ऑडियो प्लेयर में प्रयुक्त होता है। ध्वनि के पुनरुत्थान के लिए एक सीडी ऑडियो प्लेयर में प्रयुक्त होता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों लेजर बीम, सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, डीपीआई दर्शाता है, तो दोस्तों डीपीआई दर्शाता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है डॉट पर इंच में दर्शाता है, ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, कंप्यूटर की समस्त सूचनाएं या आउटपुट देखने के लिए किस डिवाइस का प्रयोग किया जाता है? तो इसमें कौन सी डिवाइस का प्रयोग किया जाता है? तो मॉनिटर का इसमें प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट है, फंक्शन आर्ग्यूमेंट हो सकता है, तो फंक्शन आर्ग्यूमेंट हो सकता है, तो ये हो सकता है दोस्तों एक पूर्ण स्ट्रक्चर स्ट्रक्चर में, ठीक है। तो इसमें सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, सी प्लस प्लस में एक फंक्शन जो कि एक क्लास के अंदर रहता है उसको क्या कहते हैं? उसको कहते हैं दोस्तों क्या? तो क्लास फंक्शन बोलते हैं उसको, सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, कॉपी कंस्ट्रक्टर को इन्वोक किया जाता है, कॉपी कंस्ट्रक्टर को इन्वोक किया जाता है जब जब एक फंक्शन वैल्यू के द्वारा रिटर्न होता है, एक आर्गुमेंट वैल्यू के पास किया जाता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए तथा बी दोनों। सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है ओवरलोडेड फंक्शन। ओवरलोडेड फंक्शन, फंक्शनों का एक ग्रुप होता है जिसका नाम एक ही होता है, तो इसमें ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है वर्चुअल फंक्शन निम्न में से किसे कहेंगे? तो निम्न में से किसे कहेंगे? एक फंक्शन जो भौतिक रूप से विद्यमान नहीं होता, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर का ऑप्शन। ठीक है, अब दोस्तों देखिए, अब अपन जो इंडिया जी के करंट अफेयर से संबंधित क्वेश्चन पढ़ेंगे, तो इसमें देखिए Bill and Melinda Gates Foundation, Bill and Melinda Gates Foundation ने समाज में बदलाव लाने के लिए किस भारतीय को चेंज मेकर अवार्ड से सितंबर 2019 में सम्मानित किया था? तो किसे सम्मानित किया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है पायल जांगिड़ को। ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है बालाकोट एयर स्ट्राइक की योजना बनाने वाले वह आईपीएस अधिकारी जिसे केंद्र सरकार ने जून 2019 में देश की खुफिया agency research and analysis wing यानी कि रो का प्रमुख नियुक्त किया है, तो वो किसे नियुक्त किया है? तो वो दोस्तों सामंत गोयल को किया है। डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है justice S justice S Ravindra Bhat ने राजस्थान उच्च न्यायालय के कौन से मुख्य न्यायाधीश के रूप में 5 मई 2019 को शपथ ग्रहण की थी? तो दोस्तों कौन से मुख्य न्यायाधीश के रूप में दोस्तों इन्होंने शपथ ग्रहण की थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें छत्तीसवें के रूप में। ठीक है, छत्तीसवें नंबर के। नेक्स्ट है निम्न में से किसके द्वारा देश के पहले ब्लड बैंक वॉलेट का लोकार्पण किया गया? तो ब्लड बैंक वॉलेट का लोकार्पण है वो कहाँ पर किया गया? ये किया गया दोस्तों जयपुर में। कब किया गया? उन्नीस मई उन्नीस सौ उन्नीस मई दो हज़ार उन्नीस को। ठीक है, दोबारा देखिए, देश के पहले ब्लड बैंक वॉलेट का लोकार्पण 19 मई 2019 को जयपुर में किया गया। तो ये किसके द्वारा ये लोकार्पण किया गया? तो ये किया गया दोस्तों स्वास्थ्य कल्याण ब्लड बैंक द्वारा। तो इसमें ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। पैंसठ नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए निर्मला सीतारमण को फोर्ब्स की 100 सर्वाधिक शक्तिशाली महिलाओं की सूची में शामिल किया गया है। ठीक है, कथन एक है, अपने को बताना है कि इनमें से तीनों कथन में से कौन सा, कौन कौन से कथन इसमें सही है।
ठीक है, तो देखिए बिल्कुल सही बात है, निर्मला सीतारमण को फोर्ब्स की सौ सर्वाधिक शक्तिशाली महिलाओं की सूची में शामिल किया गया है, बिल्कुल सही है। आगे देखिए, अमेरिकी सांसद नैन्सी पेलोसी को इस सूची में शीर्ष स्थान दिया गया है, तो ये दोस्तों इसमें गलत हो जाएगा, पहला स्थान इसको नहीं दिया गया है। आगे देखिए, फोर्ब्स की सौ मोस्ट पावरफुल वीमन की सूची में निर्मला सीतारमण को चौंतीसवां स्थान दिया गया है, बिल्कुल सही है, इसमें एक और तीन सही है, सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, दांत का एनेमल किससे बना है? तो दोस्तों ये किससे बना है? तो ये कैल्शियम फास्फेट से बना है, डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड के संचीकरण को कम करने का एक उपाय वन रोपण है, क्योंकि वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड के संचीकरण को कम करने का एक उपाय वन रोपण है, क्योंकि क्योंकि पेड़ों से कार्बन सिंक बनती है। ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से न्यूटन का कौन सा गति नियम लॉ ऑफ मोशन दीवार पर फेंका हुआ गेंद क्यों टकराकर वापस लौटता है के संबंध में व्याख्या प्रदान करता है। जैसे कि दोस्तों अपन दीवार पर कोई गेंद फेंकते हैं तो वो टकराकर वापस आ जाती है, ठीक है, तो इसके संबंध में व्याख्या प्रदान करता है न्यूटन का कौन सा गति का नियम, तो इस ये करता है दोस्तों इसमें गति का तीसरा नियम, ठीक है, सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा हृदय के कार्य को अधिक उपयुक्त रूप से बताता है? निम्नलिखित में से कौन सा हृदय के कार्य को अधिक उपयुक्त रूप से बताता है? तो ये बताता है दोस्तों इसमें कौन सा, तो वो है देखो इकोकार्डियोग्राम, ठीक है, इकोकार्डियोग्राम, तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, कांच का सबसे महत्वपूर्ण घटक है तो वो कौन सा है? तो वो है दोस्तों सिलिका। नेक्स्ट है, क्रायोजेनिक को दर्शाता है, तो किसको दर्शाता है? ये दर्शाता है दोस्तों कम तापमान को, ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, चाक का रासायनिक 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 नाम क्या है? तो दोस्तों कैल्शियम कार्बोनेट ये कांच का रासायनिक नाम है, सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, एक इलेक्ट्रॉन क्या है? एक इलेक्ट्रॉन क्या है? तो दोस्तों ये नेट आवेश के साथ एक ऊपर परमाणुक कण जो नकारात्मक है, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा, ये एक इलेक्ट्रॉन है, सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, कौन सा यंत्र समुद्र के स्तर से ऊपर की वस्तुओं को देखने के लिए पनडुब्बी में प्रयोग किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है इसमें पेरिस्कोप, सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, एक परमाणु की परमाणु संख्या क्या होती है जिसमें 10 प्रोटॉन और 11 न्यूट्रॉन होते हैं? तो वो होते हैं दोस्तों इसमें 10। परमाणु की संख्या कितनी होती है? 10। नेक्स्ट है, छिहत्तर नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए भारत और चीन के अतिरिक्त देशों के निम्न समूहों में से किससे म्यांमार की सीमा लगती है? तो किससे म्यांमार की सीमा लगती है? तो ये लगती है दोस्तों थाईलैंड, लाओस और बांग्लादेश से। डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, कुन्नाकुडी वेदनाथन संबंधित है, तो ये संबंधित है दोस्तों किससे? तो ये संबंधित है वायलिन से। ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, किस पहर में राग भैरवी गायन सर्वाधिक उपयुक्त माना जाता है? किस पहर में राग भैरवी गायन सर्वाधिक उपयुक्त माना जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों सुबह। ठीक है, तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, सिकंदर महान एवं पोरस की सेनाओं ने किस नदी के आमने सामने वाले तटों पर पड़ाव डाला था? सिकंदर महान एवं पोरस की सेनाओं ने किस नदी के आमने सामने वाले तटों पर पड़ाव डाला था? तो ये डाला था दोस्तों झेलम नदी के। ठीक है, बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, अकबर किस चिश्ती संत का सर्वाधिक आदर किया करता था? अकबर किस चिश्ती संत का सर्वाधिक आदर किया करता था? तो ये करता था दोस्तों शेख सलीम चिश्ती का। ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, यहाँ पे देखिए निम्नलिखित का सही कालानुक्रम क्या है? तो दोस्तों देखिए सबसे पहले सबसे पहले इनमें से कौन सी घटना घटित घटी थी? तो सबसे पहले दोस्तों साइमन कमीशन आया था और साइमन कमीशन के बाद में दोस्तों गांधी इरविन समझौता हुआ था और फिर दोस्तों क्रिप्स मिशन आया था और फिर देश का विभाजन हुआ था। ठीक है, यानी कि सी बी ए डी, यानी कि इसमें डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, टोडरमल निम्नलिखित में से किससे संबंधित थे? तो ये दोस्तों भू राजस्व सुधार से संबंधित थे टोडरमल। ठीक है, तो डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, किस राज्य में विधान परिषद की सदस्य संख्या सबसे कम है? किस राज्य में विधान परिषद की सदस्य संख्या सबसे कम है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें कौन सी? तो वो है जम्मू कश्मीर में सबसे कम है। ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, केंद्र सरकार में मंत्रियों की मंत्री, दोबारा देखिए, केंद्र सरकार में मंत्रियों की परिषद सामूहिक रूप से जिम्मेदार होती है, तो किसके लिए जिम्मेदार होती है? तो वो है दोस्तों राष्ट्रपति के लिए। ठीक है, केंद्र सरकार में मंत्रियों की सामूहिक परिषद है। ठीक है, ये आपको इसमें याद रखना है। ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, लोकसभा को स्थगित करने का अधिकार किसे है?
ठीक है, लोकसभा को स्थगित करने का अधिकार किसे है? तो वो है दोस्तों राष्ट्रपति को। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान के अनुसार आपात स्थिति घोषित करने का अधिकार किसको है? तो ये है दोस्तों राष्ट्रपति को है। ठीक है, नेक्स्ट है, भारतीय संविधान में नीति निर्देशक तत्व को कहाँ से लिया गया है? तो ये दोस्तों आयरलैंड के संविधान से लिया गया है। सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, भारत में ग्रीष्मकालीन मानसून के प्रवाह की सामान्य दिशा क्या है? भारत में ग्रीष्मकालीन मानसून के प्रवाह की सामान्य दिशा क्या है? तो वो है दोस्तों दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व। तो इसमें दोस्तों डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारत की सर्वाधिक वर्षता, वर्षा मुख्यतः प्राप्त होती है तो किससे प्राप्त होती है? तो ये प्राप्त होती है दोस्तों दक्षिणी पश्चिमी मानसून से। सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, उत्तरी पूर्वी मानसून से सबसे अधिक वर्षा प्राप्त करने वाला राज्य है तो वो कौन सा है? तो वो है दोस्तों तमिलनाडु। सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, बेमेल को चुनिए। तो यहाँ पे देखिए मंगल बुध चंद्रमा पृथ्वी, मंगल बुध चंद्रमा पृथ्वी, तो यहाँ पे कौन सा है इसमें बेमेल कौन सा है? तो दोस्तों बेमेल इसमें चंद्रमा है। ठीक है, तो सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। <coughs> नेक्स्ट है, उल्का है। तो दोस्तों उल्का क्या है? उल्का दोस्तों बाह्य अंतरिक्ष से पृथ्वी के वायुमंडल में प्रविष्ट हुए द्रव्य का अंश है उल्का। बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, किसी स्थान का मानक समय निर्धारित करने का आधार होता है तो वो होता है दोस्तों क्या? तो प्रधान मध्याह्न है रेखा। तो इसमें डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, किस कृषि क्षेत्र में छोटे क्षेत्रों में अधिक मानव श्रम की आवश्यकता होती है? किस कृषि क्षेत्र में छोटे क्षेत्रों में अधिक मानव श्रम की आवश्यकता होती है? तो वो होती है दोस्तों व्यापारिक बागवानी में। डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, एक फसली कृषि विशेषता है, एक फसली कृषि विशेषता है तो ये दोस्तों व्या-, व्यापारिक अन्न कृषि की। ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, आगे देखिए, सर्वप्रथम राजस्थान की किस रियासत ने सती प्रथा पर रोक लगाई थी? तो दोस्तों सती प्रथा पर सर्वप्रथम बूंदी रियासत ने रोक, रोक लगाई थी। ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, निम्न में से किससे मी टू मूवमेंट का संबंध है? तो दोस्तों मी टू मूवमेंट बॉलीवुड में दोस्तों काफ़ी ये चर्चा में भी रहा था। तो ये मी टू मूवमेंट का जो संबंध है वो किससे है? तो ये संबंध है दोस्तों महिलाओं के यौन शोषण से। डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, राजस्थान में सबसे अधिक बाल विवाह किस दिन संपन्न होते हैं? तो ये दोस्तों किस दिन संपन्न होते हैं? तो ये होते हैं अक्षय तृतीया को। सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, अधिकतर बाल विवाह समाज के किस वर्ग में प्रचलित है? तो ये दोस्तों किस में प्रचलित है? तो पिछड़े एवं निम्न वर्ग में, ग्रामीण अशिक्षित कृषक समुदाय में, इन दोनों में है दोस्तों। सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, ए और बी दोनों। नेक्स्ट है, बाल विवाह के दुष्परिणाम है।
बाल विवाह के दुष्परिणाम है माँ एवं बच्चों में कुपोषण, जनसंख्या, बालिकाओं के मानसिक एवं शारीरिक विकास का अवरुद्ध होना। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। नेक्स्ट है 101 नंबर प्रश्न है, भारत में कारखाना कानून 1948 के अंतर्गत किस आयु से कम उम्र वाले बालकों को बालकों की श्रेणी में रखा गया है? तो ये दोस्तों 14 वर्ष की आयु तक, ठीक है। तो इसमें इसमें बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट आगे देखिए, भारत में 6 से 14 वर्ष के बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य प्राथमिक शिक्षा प्राप्त करने को मौलिक अधिकार कब बनाया गया? तो ये दोस्तों वर्ष 2010 में बनाया गया। डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, ठीक है, आपको सभी को पता है छियासीवां संविधान संशोधन 2010 में हुआ था। आगे देखिए दोस्तों, इसमें निःशुल्क एवं अनिवार्य प्राथमिक शिक्षा में मौलिक अधिकार बनाने के लिए संविधान में कौन सा संशोधन किया गया? तो दोस्तों इसमें छियासीवां संविधान संशोधन किया गया। ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, आगे देखिए, बालकों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार देश में कब लागू किया गया? तो ये दोस्तों 1 अप्रैल 2010 को लागू किया गया था संपूर्ण देश में। तो इसमें ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, जम्मू कश्मीर को छोड़ के। नेक्स्ट है, राजस्थान में पहली पॉक्सो कोर्ट किस जिले में स्थापित की गई? तो ये स्थापित की गई दोस्तों जयपुर जिले में। ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, भारत माता का पुत्र उसकी मुक्ति के लिए शहीद हो गया, इसकी मुझे अत्यंत प्रसन्नता है। यह वाक्यांश प्रताप सिंह बारहठ की किस शहादत पर किसने कहा था? तो ये कहा था दोस्तों केसरी सिंह बारहठ ने कहा था, ठीक है। ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, मारवाड़ का वह शासक जिसने मध्यकालीन लेखकों द्वारा भारत का महान पुरुषार्थी राजकुमार कहा है। भारत का महान पुरुषार्थी राजकुमार दोस्तों मारवाड़ का वह शासक कौन सा है जिसके बारे में ये कहा गया है? तो वो है दोस्तों राव मालदेव, ठीक है। ए नंबर का ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, आगे देखिए, राज प्रशस्ति महाराणा राज सिंह द्वारा राजसमंद झील की नौ चौकी पाल पर सोलह ईस्वी में स्थापित करवाई गई। इस प्रसिद्ध प्रशस्ति के लेखक कौन है? तो दोस्तों कौन है? तो वो हैं दोस्तों रणछोड़ भट्ट तेलंग। तो इसमें ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर, यानी कि राज प्रशस्ति के लेखक कौन है? तो रणछोड़ भट्ट तेलंग। नेक्स्ट है, पृथ्वीराज तृतीय एवं महोबा के चंदेल शासक परमर्दिदेव के मध्य हुए युद्ध में आला व उदल मारे गए। यह युद्ध हुआ था, तो यह युद्ध दोस्तों ग्यारह सौ बयासी ईस्वी में हुआ था, ठीक है। तो इसमें आला और उदल दो वीर सेना नायक थे परमर्दिदेव के, वो इसमें मारे गए थे। नेक्स्ट है, 110 नंबर प्रश्न है, टोंक रियासत का निर्माण ईस्ट इंडिया कंपनी ने किस पिंडारी नेता को संतुष्ट करने के लिए 1817 ईस्वी में किया था? तो ये किया था दोस्तों अमीर खां पिंडारी, ठीक है। ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, आगे देखिए, चित्तौड़ के किले पर पंद्रह सौ अड़सठ ईस्वी में मुगलों का अधिकार हो गया, तत्पश्चात यह दुर्ग मेवाड़ के शासकों को कब मिला? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों 1615 में, ठीक है। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। देखिए पंद्रह सौ सत्तानवे में महाराणा प्रताप की मृत्यु हो गई थी और फिर 1615 के अंदर संधि हो गई थी, ठीक है। संधि के तहत ये हुआ था कि राजकुमार है वो मुगलों की शरणों में रहेगा, ठीक है। काफ़ी सारी इच्छा थी, सॉरी, काफ़ी सारी इसमें संधियों की शर्तें रखी गई थी। तो 1615 इसका राइट आंसर। टोटल मेवाड़ है वो 1615 में मिल गया था। और बाकी पंद्रह सौ बयासी के अंदर जब दिवेर का युद्ध हुआ था, दिवेर के युद्ध से महाराणा प्रताप की विजय प्रारंभ हो गई थी। यानी कि धीरे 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 दोस्तों ये लड़ते गए लड़ते गए और पंद्रह सौ सत्तानवे में महाराणा प्रताप की मृत्यु हो गई। फिर 1605 में अकबर की मृत्यु हो गई और अकबर के बाद में शासक बना जहांगीर और इधर बना अमर सिंह। तो फिर जहांगीर और अमर सिंह के मध्य संधि हुई थी दोस्तों, ठीक है, 1615 में। फिर उसके बाद में संपूर्ण राज्य मिल, मिल गया था। नेक्स्ट है, ग्वालियर प्रशस्ति में किस प्रतिहार शासक को नारायण की संज्ञा से विभूषित किया गया? तो ये किया गया दोस्तों नागभट प्रथम को, बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, बिजोलिया शिलालेख बिजोलिया के पार्श्वनाथ मंदिर के पास एक चट्टान पर उत्कीर्ण है, इसका लेखक था। तो दोस्तों बिजोलिया शिलालेख है के लेखक कौन थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों गुणभद्र, ठीक है, ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, आरा हत्याकांड किस प्रसिद्ध क्रांतिकारी से संबंधित है? तो ये संबंधित है दोस्तों अर्जुन लाल सेठी से। नेक्स्ट है, गिंगोली के युद्ध में मारवाड़ के शासक मानसिंह को हराने वाले जयपुर के राजा कौन थे? तो दोस्तों जयपुर के राजा थे जगत सिंह द्वितीय, ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, चंपानेर की संधि मालवा एवं गुजरात के सुल्तानों के मध्य किसके विरुद्ध हुई थी? तो दोस्तों ये महाराणा कुंभा के विरुद्ध ये संधि हुई थी। और फिर दोस्तों महाराणा कुंभा ने इन दोनों को ही हरा दिया था और हराने के बाद में विजय स्तंभ का निर्माण करवाया था महाराणा कुंभा ने। नेक्स्ट है, कर्नल जेम्स टोड ने किस मेवाड़ राणा को अपने समय का प्रबल प्रबल हिंदू राजा माना था? मेवाड़ राणा को अपने समय का प्रबल हिंदू राजा माना है तो किसे? तो वो माना था दोस्तों राणा हम्मीर को, ठीक है, सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। 18 नंबर प्रश्न है, 118 सुमेलित कीजिए प्राचीन क्षेत्र और वर्तमान जिला। अहिछत्रपुर दोस्तों नागौर को कहते हैं, ठीक है, भटनेर है वो हनुमानगढ़ को कहते हैं, गुजरातरा ये दोस्तों जालोर को, और कोठी है ये धौलपुर को बोलते हैं, ठीक है, ये वर्तमान जिले थे। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? दो एक, तीन चार, दो एक तीन चार, यानी कि कूट भाषा में राइट आंसर है, ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है एक सौ उन्नीस नंबर प्रश्न है, भीलों को हिंदू धर्म के दायरे में बनाए रखने के लिए निम्न में से किसने भगत पंथ की स्थापना की थी? तो दोस्तों भगत पंथ की स्थापना गोविंद गिरी ने की थी, बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, राणा सांगा व बाबर की सेना को निम्न में से किस युद्ध में हराया था? तो दोस्तों बयाना का युद्ध हुआ था 16 फरवरी 1527 को, ठीक है। इस युद्ध में राणा सांगा ने बाबर की सेना को युद्ध में हरा दिया था, तो डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, निम्न में से गरासिया जनजाति में कौन सा विवाह प्रचलित प्रचलन में है? तो गरासिया जनजाति में कौन सा विवाह प्रचलन प्रचलित है? तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, मोरबांदिया विवाह है, पैरावना विवाह है, खेवना विवाह है और ताड़ना विवाह, ये ये चार प्रकार है विवाह के और ये चारों ही प्रचलित है, तो इसका उपरोक्त सभी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, बणी ठणी, राधा कृष्ण, गीत गोविंद, कृष्ण लीलाओं व आखेट का चित्रण किस शैली का प्रमुख विषय है? तो ये विषय दोस्तों किशनगढ़ शैली के हैं, बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, भीलों में कौन सा विवाह प्रचलन में है? तो दोस्तों देखिए, भीलों में कौन सा विवाह है? हठ विवाह है, सेवा विवाह है, परिवीक्षा विवाह है, हरण विवाह है, ये चारों विवाह प्रचलन है भीलों में, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों उपरोक्त है सभी, डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा एक कथन गुरु जम्भेश्वर जी के बारे में सत्य है? तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, गुरु जम्भेश्वर द्वारा स्थापित विश्नोई संप्रदाय था, ये एकमात्र इसमें कथन है वो सही है, तो इसमें डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। बाकी के तीन इसमें गलत है, एक कथन इसमें सत्य था, यही था। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा कूट इसमें सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पे देखिए दोस्तों अपने को बताना है कि कौन सा इसमें सुमेलित नहीं है, ठीक है। तो देखिए उद्बोधन सूरी ने कुवलयमाला की रचना की, हरिभद्र सूरी ने धूर्ताख्यान की रचना की और पद्मनाभ ने दोस्तों कानड़ प्रबंध की रचना की। यहाँ पे तीसरा नंबर का जो है वो गलत दे रखा है जिनेश्वर सूरी वाला, तो इसका राइट आंसर भी सी नंबर ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट एक सौ छब्बीस नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए कौन सा कोट सुमेलित नहीं है। एक तरफ दोस्तों नृत्य है, दूसरी तरफ जाति है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों राई नृत्य है ये भील जाति द्वारा, वालर नृत्य गरासिया द्वारा, पनिहारी नृत्य ये दोस्तों यहाँ पे गलत दे रखा है यहाँ पे, ठीक है। तो डामोर द्वारा नहीं किया जाता कालबेलिया, नहीं सॉरी पनिहारी नृत्य, ठीक है। शंकरिया नृत्य ये कालबेलियाओं के द्वारा किया जाता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों सी नंबर का ऑप्शन, ठीक है। कमेंट में बताना है दोस्तों, इसी में से चारों में से एक है।
पनियारी नृत्य कौन सी जनजाति करती है? ठीक है, सत्ताईस नंबर प्रश्न है, निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? तो कौन सा कथन है वो सत्य है? तो इसमें देखिए, केसरी सिंह बारहठ द्वारा रचित प्रमुख रचनाओं में प्रताप चरित्र, दुर्गादास चरित्र और रूठी रानी है। ठीक है, बिल्कुल सही है। वंश भास्कर, बलवंत विलास, छंद मुक्त व वीर सतसई आदि रचनाओं सूर्यमल मिश्रण द्वारा रचित है, बिल्कुल सही है। रुक्मणी हरण व नागदमन डिंगल ग्रंथों की रचना ईडर नरेश राव कल्याणमल के आश्रित कवि सैयाजी झूला द्वारा की गई। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें देखिए दोस्तों 128 नंबर प्रश्न सुमेलित करना है, एक तरफ मंदिर है दूसरी तरफ है स्थान है। ठीक है, तो देखिए सुमेलित करते हैं, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। काचरिया मंदिर है ये कहाँ पर है? तो दोस्तों ये मंदिर है किशनगढ़ अजमेर में। ठीक है, मदन मोहन जी का मंदिर है ये करौली में है। हिंगलाज देवी का मंदिर है दोस्तों जैसलमेर में, और धनोप माता का मंदिर है धनोप भीलवाड़ा में। तो यानी कि इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा चार तीन दो एक, तो इसका सी नंबर का ऑप्शन है वो राइट आंसर। नेक्स्ट है, जैसलमेर दुर्ग का पहला शाखा किस आक्रमणकारी के समय हुआ था? तो ये हुआ था दोस्तों किसके समय? तो ये अलाउद्दीन खिलजी के समय हुआ था, सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, नाहरगढ़ दुर्ग का निर्माण मराठाओं से जयपुर की सुरक्षा हेतु कब करवाया? नाहरगढ़ दुर्ग का निर्माण मराठों से जयपुर की सुरक्षा हेतु कब करवाया गया? तो ये करवाया गया दोस्तों कब? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है सत्रह सौ चौंतीस में। नेक्स्ट है, लोक देवता पाबूजी के संबंध में कौन सा कथन असत्य है? तो यहाँ पे देखिए दोस्तों पाबूजी के बारे में, पाबूजी का जन्म तेरहवीं सदी में फड़ौदी जोधपुर के निकट कोलूबंद में हुआ था, बिल्कुल सही है। लोक देवता पाबूजी गोरक्षक तथा प्लेग रक्षक एवं ऊँटों के देवता के रूप में प्रसिद्ध हैं, बिल्कुल सही है। आगे देखिए, पाबूजी ने मोहम्मद गजनवी के साथ संघर्ष किया, गलत हो जाएगा दोस्तों, गोगा जी ने संघर्ष किया था, ठीक है, महमूद गजनवी से, लेकिन पाबूजी ने नहीं किया, ठीक है। तो अपना सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। पाबूजी लक्ष्मण जी के अवतार माने जाते हैं, बिल्कुल सही है। डी नंबर वाला भी ऑप्शन सही है, सी नंबर का ऑप्शन इसका गलत हो जाएगा। नेक्स्ट है, दुर्ग का वह कौन सा प्रकार है जिसमें सूर तथा सदा अनुकूल रहने वाले बांधव लोग रहते हैं वो? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें कौन सा? तो वो है सहाय दुर्ग। नेक्स्ट है, मलिक शाह पीर का उर्स कहाँ लगता है? ये उर्स लगता है दोस्तों जालोर में, ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा कूट असत्य है? तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कौन सा कूट है वो असत्य है। तो दोस्तों साहित्यिक संस्था और दोस्तों यहाँ पे कार्यालय दे रखा है, ठीक है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे देखिए राजस्थान ब्रजभाषा अकादमी है वो कहाँ पर है? तो दोस्तों ये कहाँ पर है? तो ये ये भरतपुर में नहीं है दोस्तों, ये गलत हो जाएगा इसमें, ठीक है। राजस्थान हिंदी के ग्रंथ अकादमी जयपुर में है, सही है। राजस्थान राज्य अभिलेखागार बीकानेर में है, राजस्थान साहित्य अकादमी ये उदयपुर में है। तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर का ऑप्शन, क्योंकि ये गलत दे रखा है। नेक्स्ट है 134 नंबर प्रश्न है, कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग राजस्थान के बीकानेर तथा जैसलमेर शहरों में होता हुआ पंजाब तक जाता है? तो वो जाता है दोस्तों इसमें कौन सा, तो वो है इसमें एन एच पंद्रह, ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, चौधरी कुंभाराम लिफ्ट नहर द्वारा लाभान्वित जिला है, तो वो कौन सा है? वो है दोस्तों इसमें कौन सा, तो वो है, तो वो है दोस्तों इसमें हनुमानगढ़ झुंझुनू, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है सी नंबर का ऑप्शन। नेक्स्ट है 136 नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए राजस्थान के किस प्राकृतिक प्रदेश के में मुकंदरा की पहाड़ियाँ स्थित है? तो दोस्तों मुकंदरा की पहाड़ियाँ हैं वो कहाँ पर स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, देखिए मुकंदरा की पहाड़ियाँ है ये हाड़ौती के पठार में है। आप सभी को पता है कि कोटा झालावाड़ में स्थित है ये मुकंदरा की पहाड़ियाँ। नेक्स्ट है, हरी के बैराज संबंधित है, तो ये किससे संबंधित है? तो ये दोस्तों इंदिरा गांधी नहर से संबंधित है, सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, निम्न को सुमेलित कीजिए। यहाँ पे देखिए दोस्तों मोरा सागर बांध है ये सवाई माधोपुर में है, गागरीन बांध है ये झालावाड़ में है, ठीक है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा? चार, चार से शुरू होने वाला है, यानी कि चार एक तीन दो हो जाएगा, ठीक है। चार गरडा है ये बूंदी का, मोरा सागर ये सवाई माधोपुर का और टोकरा सिरोही का। तो यानी कि इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा चार एक तीन दो, डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, विश्व में इसबगोल उत्पादन का 40% से अधिक उत्पादन भारत का कौन सा राज्य करता है? तो वो करता है दोस्तों राजस्थान। कौन सा करता है? राजस्थान, ठीक है। तो इसमें सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, सवाई माधोपुर स्थित रामेश्वर घाट निम्न में से किस नदी समूह का त्रिवेणी संगम है? तो दोस्तों सवाई माधोपुर में रामेश्वर घाट में कौन सी नदी का त्रिवेणी संगम है? तो यहाँ पे देखिए दोस्तों चंबल बनास सीप का, चंबल बनास सीप का, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों त्रिवेणी संगम है, ठीक है। ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर, ठीक है। आगे देखिए, राजस्थान में सौंफ का उत्पादन सर्वाधिक कहाँ होता है? तो ये होता है दोस्तों सौंफ का उत्पादन सिरोही में होता है, ठीक है। बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, आगे देखिए, किस मिट्टी में लोहे के तत्व की अधिक मात्रा होती है? तो वो होती है दोस्तों लाल दोमट मिट्टी में इसकी मात्रा अधिक होती है। नेक्स्ट है, आगे देखिए एक सौ तियालीस नंबर प्रश्न है, ठीक है। सूची फर्स्ट और सूची सेकंड दे रखा है, सुमेलित करना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए एक तरफ वन्य जीव संरक्षित क्षेत्र, दूसरी तरफ जिला, तो देखिए सुमेलित करें कीजिए। तो जोड़ बीड़ गडेवाल ये कहाँ पर है? तो ये बीकानेर में है, सबको पता है, ठीक है। गुड्डा विश्नोई, गुड्डा विश्नोई कहाँ पर है? तो ये दोस्तों जोधपुर में। और गोगेलाव ये दोस्तों कहाँ पर है? ये नागौर में। और बीड़ है वो कहाँ पर है? झुंझुनू में, ठीक है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों चार तीन दो एक। तो इसमें ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, चार तीन दो एक। नेक्स्ट है, उदयपुर बेसिन के चारों तरफ कटोरे जैसी आकृति वाले पर्वतीय बेसिन को स्थानीय भाषा में क्या कहते हैं? तो दोस्तों उसको बोलते हैं क्या? गिरवा। क्या बोलते हैं उसको? गिरवा। बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से किस योजना के पूर्ण हो जाने पर वह देश की सबसे लंबी जल सुरंग होगी? तो वो कौन सी है? तो वो है दोस्तों इसमें मोहनलाल सुखाड़िया देवास जल परियोजना, ठीक है। तो ये गलत हो जाएगा दोस्तों, इसमें इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है मानसी वाकल परियोजना, ठीक है। ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, जयपुर मेट्रो प्रणाली भारत की कौन सी मेट्रो प्रणाली है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है इसमें छठी मेट्रो प्रणाली है। बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, अब देखिए ये अनुप्रति योजना के बारे में बताया गया है और ये कुछ क्वेश्चन हैं जो आ, बताए गए हैं कथन से संबंधित, जैसे कि राजस्थान उच्च न्यायालय का 21 जून 2000 21 जून उन्नीस सौ उनचास को गठन किया गया, ठीक है। कारण are they रखा है, एकीकरण से पूर्व राज्य की विभिन्न इकाइयों में पांच उच्च न्यायालय कार्यरत थे। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों इसमें देखो दोनों ही कथन है वो सत्य है और आर एक, एक ही उचित व्याख्या नहीं करता है, ठीक है। ये भी आपको इसमें याद रखना है। तो दोस्तों ये अपने 150 प्रश्न हैं वो कंप्लीट हो चुके हैं राजस्थान पुलिस कांस्टेबल भर्ती परीक्षा के लिए। तो दोस्तों अगर आपने पिछले दो मॉडल पेपर नहीं देखे हैं तो आप प्ले लिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको फोल्डर मिल जाएगा Rajasthan police constable model paper के नाम से वहाँ फोल्डर बना हुआ है, तो आप वहाँ जाके तो पिछले तीन मॉडल पेपर हैं उनको ज़रूर देखें और Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आपने पूरा मॉडल पेपर देखा है तो आपको कसम है चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और अपने दोस्तों के पास में दोस्तों व्हाट्सएप पे स्टेटस लगाएं, पर्सनली तरीके से बोलें उनको, सारे काम करें, आपको सौगंध है दोस्तों। और वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।